Hello student, compartment improvement private और पत्राचार वाले बच्चों के कुछ डाउट हैं, उनके एग्ज़ाम 25 अगस्त से स्टार्ट हो गए हैं। जो मेन डाउट्स हैं उनको आज हम कवर करने की कोशिश करेंगे। पहला डाउट है, क्या राइटिंग के मार्क्स कटते हैं? तो अगर उनका राइटिंग इतना लिखा हुआ है कि जो चेक कर रहा है टीचर, यानी जो चेकर है, अगर उसको समझ में आ रहा है अच्छी तरह से, ठीक है, तो मार्क्स ज़रूर मिलेंगे। सबसे ज़रूरी क्या है कि जो लिखा जा रहा है वो टीचर को समझ में आना चाहिए। अगर लिखा हुआ ही समझ में नहीं आएगा तो वो मार्क्स कैसे दे सकते हैं? तो ज़रूरी क्या है कि इतना राइटिंग लिखा हो कि टीचर को समझ में आ जाए। अगर बहुत ही ज़्यादा राइटिंग ख़राब है तो टीचर को समझ में नहीं आएगा, मार्क्स कहाँ से देंगे फिर, ठीक है। तो राइटिंग ऐसा हो कि समझ में आ जाए। दूसरी बात यह है कि अगर लैंग्वेज वाला सब्जेक्ट है, इंग्लिश है, हिंदी है, तो ऐसे सब्जेक्ट में राइटिंग को ध्यान दिया जाता है, तो ऐसे सब्जेक्ट में राइटिंग थोड़ा अच्छा लिखना है। दूसरी बात यह है कि ज़्यादातर बच्चों को डाउट रहता है कि उनका पासिंग मार्क्स क्या है। इसके लिए CBSE ने अपनी तरफ से एक स्टेटमेंट जारी किया है और जिस स्टेटमेंट में बोला है कि बच्चों के 33% मार्क्स होने चाहिए। 33% का मतलब हो गया थ्योरी में 33% और ओवरऑल पास होने चाहिए। मतलब अगर टोटल 100 मार्क्स का है, एक सब्जेक्ट का स्कोर 100 है टोटल, और उसमें से 80 मार्क्स का थ्योरी होता है और 20 मार्क्स का प्रैक्टिकल और प्रोजेक्ट का होता है। और अगर 80 मार्क्स में से किसी भी स्टूडेंट के 26 एंड हाफ आ गए या 26 एंड हाफ से ज़्यादा आ गए, यानी 27 आ गए, कम से कम 27 आ गए, तो 27 अगर मार्क्स आ गए तो वो पासिंग मार्क्स को अचीव कर लेगा, यानी क्वालिफाइंग क्राइटेरिया को वो टच कर लेगा, क्रॉस कर जाएगा। तो मिनिमम कंडीशन क्या है कि 27 नंबर आने चाहिए जिसका वो एग्ज़ाम देगा, और बचे हुए जो 20 मार्क्स हैं वो स्कूल की तरफ से मिलेंगे, और इन दोनों को मिला के इन दोनों को मिला के ओवरऑल 33 होना चाहिए, 33% होना चाहिए। अब टेंथ और ट्वेल्थ क्लास का मैथ्स का कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टॉपिक्स हैं, और इनको पढ़ लिया जाए तो इससे क्वेश्चन बाहर नहीं आ सकते। इसके लिए मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है। एक वीडियो कल शाम को अपलोड किया था टेंथ क्लास का मैथ्स का, और एक वीडियो अभी मॉर्निंग में अपलोड कर दिया है ट्वेल्थ क्लास का मैथ्स का। अब साइंस का हम अपलोड करेंगे शाम को टेंथ क्लास का, और ट्वेल्थ क्लास का कल मॉर्निंग में हम अपलोड कर देंगे फिजिक्स का, और बाकी सारी डिटेल मैंने उसी वीडियो में डाल दी है। उन दोनों वीडियो की लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, उनको जाके देख लेना। और अपनी तैयारी बहुत अच्छी करते रहो। जिन बच्चों के अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुए वो एग्ज़ाम की तैयारी करें, ठीक है। इंग्लिश का तो पेपर आ गया, हो गया है ना, कल पेपर इंग्लिश का हो गया था। इंग्लिश का पेपर सब बच्चों का बहुत अच्छा हुआ, ज़्यादातर बच्चे को अच्छा हुआ, क्योंकि जिन्होंने तैयारी की होगी ऑब्वियस सी बात है पेपर अच्छा हुआ। पेपर लेकिन ज़्यादा टफ नहीं आया, और उम्मीद यही है कि आगे भी जो पेपर होंगे वो ज़्यादा टफ नहीं आएंगे, क्योंकि पेपर किन बच्चों के हो रहे हैं, कंपार्टमेंट और इम्प्रूवमेंट, प्राइवेट और पत्राचार, ठीक है। तो ऐसे अगर बच्चे होंगे तो पेपर ज़्यादा टफ नहीं आने वाला, और चेकिंग भी ज़्यादा टफ नहीं होगी, नॉर्मल होगी, ठीक है।
लेकिन लिखना ज़रूर है कुछ ना कुछ। अगर कुछ ना कुछ लिखोगे तो नंबर मिलेंगे। और कुछ और सबसे ज़रूरी बात क्या है कि सबसे पहले जो क्वेश्चन सिंपल लग रहे हैं उनको अटेम्प्ट करना है और जो टफ क्वेश्चन है उनको बाद में छोड़ना है। ऐसा ना हो टफ क्वेश्चन में अपना टाइम वेस्ट करो और वो सिंपल क्वेश्चन को भी ले जाए। और बच्चों का एक डाउट और रहता है कि पेपर बहुत बड़ा था। पेपर क्यों बड़ा था? क्योंकि टफ क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम दे दिया, टफ क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम दे दिया। अब सिंपल क्वेश्चन करने के लिए टाइम जो था वो कम मिला और उनको बाद के लिए छोड़ दिया। तो जो सिंपल क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन आते हैं उनको पहले ट्राई करो, जो टफ क्वेश्चन है उन्हें बाद के लिए छोड़ दो।